स्वागत है आपका Fantasy Counsel में। अगर आज आप सोच रहे हैं अफगानिस्तान और साउथ अफ्रीका के मैच में साउथ अफ्रीका स्ट्रेट ये मैच जीतने वाली है, तो मैं आपको आगाह करना चाहूंगा 2-3 प्लेयर्स के बारे में जो आज अफगानिस्तान को जिता भी सकते हैं।
इस चैनल कोई ज्वाइन करना है तो वो कौन सा चैनल होगा आपके हिसाब से?
Fantasy Council. चलो चलो।
दूसरी चीज, अगर आज आप सोच रहे हैं टेम्बा बवूमा को ड्रॉप करने की, तो 2-3 चीजें और मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा जो आपके दिमाग में डाल देगी कि क्यों टेम्बा बवूमा आपकी टीम में होने चाहिए। फजलाक फारूकी का परसेंटेज बहुत कम है, कैसे वो की प्लेयर बनेंगे इस मैच में। वहीं अगर मैं बात करूं शारजा का मैदान, जहां पे दो टीमें भिड़ने वाली है, एक तरफ रहने वाली है क्लियरली अफगानिस्तान जिनका ये होम ग्राउंड रहने वाला है, और दूसरी तरफ आपको मिलेगी टेम्बा बवूमा जिसका इंतजार मैं बेसब्री से कर रहा था। जो लोग मेरे साथ बहुत पहले से जुड़े हुए हैं वो मेरा और टेम्बा बवूमा का जो कनेक्शन है वो दिल से जानते हैं। टेम्बा के लिए मैं कुछ नहीं कर सकता, दुनिया सोचेगी मैं बोलूँगा टेम्बा के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ, मैं टेम्बा के लिए कुछ नहीं कर सकता, लेकिन I like Temba. Temba Bavuma बहुत टाइम बाद वापसी कर रहा है, विकेट से ऊपर जा नहीं पाएंगे, देखेंगे कि टेम्बा बवूमा को ड्रॉप करना है या नहीं करना है। दूसरी चीज, आपको इसका सीधा लाइव प्रसारण कहां पे देखने को मिलेगा? 5:30 बजे शुरू हो जाएगा, शारजा के मैदान में ये मैच खेला जाएगा। ये चीज़ें क्लियर हो गई। आज के मैच में ओडीआई रहने वाला है, तो ओडीआई की वजह से हमें देखना होगा कि इस मैच में हम किस तरीके से अपनी टीम को बना सकते हैं, हम किस तरीके से अपनी टीम को चला सकते हैं। और इस ओडीआई में सारी चीज़ें मैं आपसे शेयर करने वाला हूं, कैसे हम आज ग्रैंड लीग में बाजी मारने वाले हैं, किस तरीके से हर बार स्मॉल लीग में हम 100% विन रेट मारते हुए आ रहे हैं और इस मैच में भी मारने वाले हैं। ट्रेडिंग टिप्स क्या होगी, कैसे आज हमको ट्रेडिंग से इस मैच में कमाना है, मतलब कौन सी टीम जीतेगी, कौन सी टीम के जीतने के चांसेस कब ज़्यादा हैं, फर्स्ट बैटिंग सेकंड बॉलिंग, सब चीज़ मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले सभी को कर लेना है इस चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को कर देना है प्रेस और वीडियो को कर देना है लाइक, ताकि रोजाना आपकी कमाई में इजाफा होता जाए। तो चलिए, उससे अलावा देखो सीपीएल चल रहा है, वुमेन्स लीग चल रही है, याद ही होगा अभी SAW versus Pak W का मैच हुआ था और किस तरीके से मैंने उसमें 100% विन रेट इन फैंटेसी मारा था और मेगा जैकपॉट बनाया था। मैंने क्लियरली अपने चैनल पे बताया था साउथ अफ्रीका वुमेन ये मैच जीतेगी। अगर आप ट्रेडिंग से पैसा बहुत सारा छापना चाहते हैं तो वो आपने छापा होगा, नहीं छापा होगा तो कोई बात नहीं, अभी फिर मैचेस आएंगे। जिनकी स्मॉल लीग की कंप्लीट फ्री टीम मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे देता हूँ। Fantasy Counsel का टेलीग्राम चैनल नाम तो सुना ही होगा, 5 लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स, 1 मिलियन से ऊपर हमारी यूट्यूब फैमिली। अब थोड़ी सी इनएक्टिव हो गई है फैंटेसी में, पर मैं एक्टिव करने आ गया हूं। तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करना है ये मैं आपको समझा देता हूं। जाइए, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाला हुआ है, वहां से ज्वाइन कीजिए और ज्वाइन करने के बाद चालू हो जाइए कमाने के लिए। सोचने की बात ही नहीं है, जितना ज़्यादा आप कमाएंगे उतना ज़्यादा ही तो उड़ाएंगे। तो ज्वाइन कैसे करना है, कमेंट सेक्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उसके साथ साथ आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिलेगा। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, सारी अपडेट मैं आपको यहीं पे देने वाला हूँ। बड़े गलत तरीके से मुझे इस कर्सर को नीचे लाना होगा। कहाँ गया, वहाँ गया, चलो हाँ आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट, पहली बात तो उन सबको कांग्रेट्स जिन्होंने टॉप 10 में अपना नाम रजिस्टर करा दिया है। कैसे कराया है? टॉप 10 मतलब फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट, जिस लिस्ट में 10 बंदों का नाम आता है उन्हें मिलते हैं 300 रुपये का पेटीएम कैश। तो अगर आप लाइक और कमेंट करते हैं और पूरी वीडियो देखते हैं सब्सक्राइबर होने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके, तो आप जीतने के हकदार बन जाते हैं 300 रुपये पेटीएम कैश। लो बजट वालों के लिए हमें भी पता है 300 रुपये बहुत बड़ी चीज़ होती है, आप इसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। और 1000 रुपये उससे भी बड़ी चीज़ हो जाती है जब आते हैं आप 10 बेस्ट कमेंट्स में सेलेक्ट हो गए। तो लाइक और कमेंट रुकने नहीं चाहिए, फ्री गिव अवे है सभी फैंटेसी काउंसिल यूजर्स के लिए। अब भी के अब भी चालू हो जाइए। मैदान पे आते हैं, शारजा का मैदान जहां पे बहुत मैचेस खेले गए हैं। शारजा का जब भी नाम आता है मेरे को तो सचिन तेंदुलकर जी की याद आ जाती है। आहा हा, तूफान ला दिया था तूफान। यहाँ का एवरेज ओडीआई स्कोर है 220 से 260। यहाँ पे हाईएस्ट टोटल बनाए 364 रन 7 विकेट के नुकसान पे, और लोएस्ट बनाए 54 रन, मतलब 54 रन पे ओडीआई में टीम ऑल आउट हो गई थी। अब ये पैटर्न समझना है बहुत ध्यान से। टोटल मैचेस यहाँ पे खेले गए हैं 241, जिसमें से 131 डिफेंड हुए हैं। डिफेंड होने का मतलब होता है कि यहाँ पे ड्यू फैक्टर नहीं आता है। ड्यू का मतलब होता है ओस, ओस नहीं गिरती, जिस वजह से बॉलर्स को प्रॉब्लम नहीं आती, मतलब फर्स्ट बैटिंग को मेगा एडवांटेज आ जाता है। यहाँ पे चेज 108 बार हुआ है, क्लियरली 23 मैचेस का डिफरेंस है। तो अगर आज साउथ अफ्रीका या अफगानिस्तान जो भी पहले बैटिंग करती है उसको एक एक्स्ट्रा एडवांटेज इस मैच में मिल ही जाएगा। क्यों? क्योंकि अफगानिस्तान की बॉलिंग अच्छी है। बिलो 200 यहाँ पे 78 टाइम्स बना है, मतलब पिच अलग बिहेव करी है। 200 से 250 के बीच में 75 बार बना है, लेकिन 250 से 300 के बीच में बना है 70 बार। तो ये कॉन्ट्राडिक्टिंग हो गई है। अब हमें पिच रिपोर्ट देखनी है कि कैसी होगी। मतलब मैं आपको समझाता हूँ यहाँ पे क्या एडवांटेज है। अगर आपकी बैटिंग अच्छी है टीम की, मतलब जो मेरिट पे खेलते हैं, जो बैट्समैन है फ्रंट फुट पे बैक फुट पे, जिनकी बैटिंग अच्छी है, मतलब फ्लैट विकेट नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ एक क्लासिकल बैट्समैन को यहाँ पे स्कोरिंग अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी। अबव 300 यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ 18 बार बना है 241 मैचेस में। तो मैं कह सकता हूँ कि आज भी आपको 240, 250, 60 का स्कोर देखने के लिए मिल सकता है और ये स्कोर डिफेंड होने लायक स्कोर भी है। आइए पिछला मैच उठाते हैं यहाँ पे, क्योंकि अफगानिस्तान के होम ग्राउंड भी रहता है। यहाँ पे अभी ओडीआई हुआ था अफगानिस्तान और आयरलैंड के बीच में। देखो अफगानिस्तान ने पहले बैटिंग करी और बनाए 236 रन 9 विकेट के नुकसान पे 50 ओवर में। 6 विकेट लेके जाते हैं पेसर्स, आयरलैंड 119 पे ऑल आउट होती है। टोटल मैच में गिरे 19 विकेट्स, ठीक है।
अब यहाँ पे एक चीज़ देखिए, 12 विकेट लेके जा रहे हैं स्पिनर्स, मतलब 12 विकेट जो स्पिनर्स लेके जा रहे हैं, क्लियर कर देते हैं कि ये स्पिनर के लिए अच्छा मैदान है। लेकिन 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 अफगानिस्तान बनाती है इसी पिच पे, इसी मैदान पे 7 मार्च को 310 रन और आयरलैंड बदले में 275 रन बना रही है। टोटल गिरते हैं 13 विकेट और पूरे 600 बॉल का मैच होता है, मतलब 600 बॉल में सिर्फ 13 विकेट गिरे, मतलब बैटिंग तो है यहाँ पे। पेसर्स लेके जाते हैं 9 विकेट, स्पिनर लेके जाते हैं 4 विकेट। यूएई और वेस्ट इंडीज़ का मैच होता है, यूएई बनाती है 184, ऑल आउट हो जाती है क्योंकि वेस्ट इंडीज़ बड़ी टीम है, और 35 ओवर में वो 6 विकेट के नुकसान पे चेस कर देती है। 16 विकेट गिरते हैं जिसमें से 10 लेके जाते हैं स्पिनर्स और 4 लेके जाते हैं पेसर्स। तो मैं कहूँगा कि स्पिनर को यहाँ पे एक्स्ट्रा एडवांटेज है, क्यों? क्योंकि एक तो ड्यू फैक्टर नहीं आता है और थोड़ा अफगानिस्तान के लिए होम ग्राउंड है ना, तो अफगानिस्तान के लिए थोड़ा फेवरेबल ये पिचेस जरूर तैयार करेंगे। देखो यहाँ पे जो ड्रीम टीम बनी थी लास्ट टाइम, मैं एक बार दिखाना चाहूँगा। देखो कीपर में दोनों बार गुरबाज आए, लॉर्कन टकर एक बार आए जब 107 पॉइंट्स इन्होंने ड्रीम टीम पे दिए थे। मैं आपको समझाऊंगा ये क्या चीज़ है। ये वेन्यू पे आयरलैंड अफगानिस्तान और अफगानिस्तान आयरलैंड का सेकंड ओडीआई, ये इन दोनों की ड्रीम टीम है कि अगर आप ये टीम बनाते हो उन ओडीआईज में तो आप 2 करोड़ रुपए जीत जाते हैं। तो इसका पैटर्न समझते हैं, देखते हैं कि कैसे रहता है। देखो इसमें 3 बैट्समैन आते हैं, आप समझना कि वो कौन से बैट्समैन है। हसमतुल्लाह शहीदी, ये बहुत डेड होके खेलता है इंसान, मतलब defence, runs, defence, single doubles, अच्छी बॉल मिली तो बाउंड्री, वरना चलता रहेगा, जिस वजह से हसमतुल्लाह शहीदी यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलते हैं। पॉल स्टर्लिंग को मैं मिस एंड हिट प्लेयर मानता हूँ, लेकिन 66 पॉइंट्स यहाँ पे मिल गए थे। हैरी टेक्टर एक अच्छा बैट्समैन है जिस वजह से वो 54 पॉइंट्स लेके इसमें आ गया है। अब आप देखिए बैट्समैन ने कुछ खास पॉइंट नहीं दिए, 81, 66, 54, और ना ही कीपर ने 68 ओनली। अब इधर आ जाते हैं, नबी देते हैं भैया जी 400 के करीब पॉइंट्स और वीसी एन खरोटे, मतलब दोनों ऑलराउंडर ही यहाँ पे काम बना के गए। कर्टिस कैम्फर, मैकब्राइन, अब आप यहाँ पे स्पिनर गिनिए, 1 2 3, एंडी मैकब्राइन स्पिनर है। फिर हम आते हैं मार्क अडेयर, मैकार्थी, क्यों? क्योंकि ये दोनों बैटिंग भी कर सकते हैं। और फजलाक फारूकी तो भैया यहाँ का हीरो है, अभी दिखाऊंगा क्यों है। तो यहाँ पे आपने देखे 4 ऑलराउंडर 3 बॉलर, बैट्समैन 3 ही आ रहे हैं, मतलब हमें 3 से प्लस बैट्समैन लेना ही नहीं है, अपनी ड्रीम टीम खराब करने वाली बात है। कीपर 2 आ गए, क्यों? क्योंकि बैटिंग विकेट थी, दोनों ने एक 310 बनाई, एक 275 बनाई। इसमें वीसी निकलते हैं गुरबाज और कैप्टन निकलते हैं हैरी टेक्टर। यहाँ पे बैट्समैन निकलते हैं CVC. Ibrahim Zadran dream team में, और देखिए हसमतुल्लाह शहीदी फिर से ड्रीम टीम का पार्ट है, तो हसमतुल्लाह शहीदी के लिए ये एक अच्छा ग्राउंड है, आप चाहे तो अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं। अब ऑलराउंडर में आते हैं, देखो ओमरजाई, नबी, नईब। अब ये क्यों आए, इन सब ने बैटिंग भी करी है, 67, 47, 75 पॉइंट दिए। बॉलर कितने आए, फजलाक फारूकी फिर से, तो फजलाक फारूकी अनडाउटेडली एक बहुत बड़ा की प्लेयर है दोनों केस में, चाहे साउथ अफ्रीका पहले बॉलिंग करे चाहे पहले बैटिंग करे।
वैन हमें बाकी ये 2 बॉलर निकलते हैं। तो फिर वहीं आ जाता है आंकड़ा कि 3 बॉलर 3 ऑलराउंडर तो मैंडेटरी रखने ही रखने हैं, चाहे इस मैच में कुछ भी हो। आगे चलते हैं, लाइनअप्स पे थोड़ा ध्यान देते हैं। देखो जो टॉप ऑर्डर है उसमें आपको एक दो चेंजेस देखने के लिए मिलेंगे। जैसे यहाँ पे आपको दिखेगा रियाज हसन, इब्राहिम जादरान हमारे पता नहीं कहाँ चले गए हैं, और रहमानुल्लाह गुरबाज करेंगे ओपन। 1 डाउन आएंगे रहमत शाह। देखो रहमत शाह को लुल प्लेयर मत समझना, ये वनडे बहुत अच्छा खेलता है, बहुत अच्छी बैटिंग करता है। मैं 2 बल्लेबाज बताता हूँ आपको, रहमत शाह और हसमतुल्लाह शहीदी। इन दो में से एक बंदा आपको ड्रीम टीम में देखने के लिए मिल जाएगा। मिडल ऑर्डर में अजमतुल्लाह उमरज़ाई, मोहम्मद नबी, गुलबादीन नईब। अच्छा ये तीनों बॉलिंग करा सकते हैं क्योंकि ये वनडे मैच है। लोअर ऑर्डर में आपको मिलेंगे खरोटे, क्योंकि खरोटे ने इस मैदान पे बहुत विकेट निकाले थे जब वीसी निकला था वो। राशिद खान, ये तो सबने नाम सुना ही होगा। फरीद अहमद और फजलाक फारूकी, ये है कंप्लीट टीम अफगानिस्तान की। इनके मेन बॉलर्स कौन से हो जाते हैं? देखो फजलाक एक मेन बॉलर है, पूरे 10 ओवर का स्पेल करेगा, और राशिद खान तो करेगा ही करेगा। अब बात आती है नबी के कितने ओवर होंगे। अगर यहाँ पे स्पिन मिलती है तो खरोटे और नबी आपको तीसरे चौथे बॉलर मिलेंगे, फरीद अहमद पांचवें और छठा बॉलर हो जाता है अजमतुल्लाह उमरज़ाई, सातवां बॉलर हो जाता है गुलबदीन नईब। तो 7 बॉलिंग ऑप्शन के साथ उतरेगी, जिसमें मैं मान के चलता हूँ सातों को ये यूज़ कर सकते हैं, खासतौर पे जब ये टीम पहले बॉलिंग करेगी कि ये सातों को यूज़ कर सकते हैं। आओ थोड़ा देखते हैं मैदान पे और हेड टू हेड में कैसा खेलते हैं। वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं करा है तो अच्छा मौका है, चैनल को करें सब्सक्राइब, बेल आइकन को करें प्रेस, क्योंकि यहाँ पे मैं लगातार आपको अच्छी अच्छी टीम्स और अच्छी अच्छी एकदम प्रेडिक्शंस प्रोवाइड कराता रहूँगा। रहमानुल्लाह गुरबाज एक मैच 25 रन इस मैदान पे, ओ सॉरी हेड टू हेड में, और इस मैदान पे 2 मैच में 172 रन। ये आपको मैंने बताया था जब ये ड्रीम टीम के सीवीसी में भी आए थे। लास्ट 5 मैचेस 47, 69, 29, 20, मतलब लगातार अच्छी परफॉर्मेंस है। रियाज हसन 0, 10, 15, 1, 54, पिछले 5 मैच में चले नहीं है, ड्रॉप करने के लिए सबसे बेस्ट प्लेयर। रहमत शाह 2 मैच में 32 रन 0 विकेट, इस मैदान पे 14 मैच 442 रन, 40 की एवरेज है रहमत शाह की इस मैदान पे। तो मैंने क्यों बताया आपको ड्रीम टीम के लिए अच्छा प्लेयर, सिर्फ इसी करके। 39, 19, 48 रन 1 विकेट, 49 रन 3 विकेट और 39 रन। रहमत शाह अब बॉलिंग कराने लगे हैं, मतलब बिल्कुल रहमत नहीं कर रहे हैं। हसमतुल्लाह शहीदी हेड टू हेड में फ्लॉप है, 2 मैच में 10 रन, लेकिन इस मैदान पे देखिए 39 की एवरेज है, 198 रन है पिछले 5 मैचेस देखिए, 78 नाबाद, 71, 23, 51 नाबाद 0, लगातार बड़े स्कोर पिछले 5 मैचेस में। अजमतुल्लाह उमरज़ाई एक मैच हेड टू हेड में 97 रन की पारी, इस मैदान पे 2 मैच में 2 विकेट, पिछले मैच में बॉलिंग कराई विकेट नहीं मिला, उससे पहले 24 रन विकेट नहीं मिला, उससे पहले 19 रन 1 विकेट, उससे पहले 3 और 4 विकेट। मतलब अजमतुल्लाह उमरज़ाई की बॉलिंग बैटिंग दोनों आपको मिलेगी मिलेगी। नबी भैया 2 मैच में 3 रन 3 विकेट 2 विकेट है, साउथ अफ्रीका के खिलाफ इस मैदान पे अच्छा किया है इन्होंने, 30 की एवरेज है, 35 विकेट है, 25 मैच में 557 रन भी इन्होंने अपनी टीम के लिए करे हैं, जो कि बड़ी बात है। लास्ट 5 मैचेस देखिए 0 19, 18 रन 0 विकेट, 15 रन 1 विकेट और 2 विकेट अपने नाम इन्होंने अभी तक किए हैं। अब हम चलते हैं थोड़ा इनके लोअर ऑर्डर की तरफ, जहां पे आपको देखने के लिए मिलेंगे गुलबादीन नईब, साउथ अफ्रीका के खिलाफ 1 मैच 5 रन 1 विकेट। देखो ये ना हिडन प्लेयर होता है, ये कब ड्रीम टीम में आ जाए ये मेरे को भी नहीं पता, ये कोई नहीं बता सकता कि कौन से मैच में गुलबादीन नईब यूं करके आए और विकेट ले जाए। 14 मैच में 176 रन, 25 की एवरेज, 9 विकेट है इस मैदान पे। लेकिन पिछले 5 मैच देखो जरा, यहाँ पे भी विकेट नहीं आया, सिर्फ 20 रन है, 30 run 1 wicket, 30 run 0 wicket, 40 run 0 wicket. तो बॉलिंग से ज़्यादा जोर है ही नहीं। एक बार इसने बॉलिंग से पूरा मैच पलट दिया था, इंडिया के अगेंस्ट ही था, हाँ इंडिया के अगेंस्ट ही था। खरोटे भैया एक मैच खेले, 4 विकेट ले गए इस मैदान पे। लास्ट 5 मैचेस देखिए 0 0 2 0 2 और थोड़ी थोड़ी बैटिंग ये जानते हैं, मतलब ऐसे नहीं कि प्योर बैट्समैन है, बट हाँ 10 12 15 20 रन ये आपको कभी भी देखे जा सकते हैं। राशिद खान 2 match 2 wicket, 49 run South Africa के खिलाफ। इस मैदान पे 11 मैच 203 रन और 29 विकेट ये अपने नाम कर चुके हैं। फजलाक फारूकी 2 मैच में 5 विकेट। अब आप देखिए 0 5 5 1 1, इसलिए मैं कह रहा हूँ फजलाक फारूकी तो मुझे आज बढ़िया प्लेयर लग रहा है। फरीद अहमद पिछले 5 match 2 2 0 1 0, head to head और वेन्यू पे कोई रिकॉर्ड्स इनके नहीं है। साउथ अफ्रीका का लाइनअप देखो, साउथ अफ्रीका की टीम ने भी बहुत सारे चेंजेस करे हैं। आप देख सकते हैं रीजा और टेम्बा तो आपको देखने के लिए मिलेंगे। इनके सबसे सफल प्लेयर एडन मार्करम, जिन्हें मैं गिनता हूँ सफलता की लिस्ट में, मुझे बहुत पसंद भी हैं, ये भी इसमें पूरे शामिल है। देखो टॉप ऑर्डर अच्छा है नो डाउट। उसके बाद आते हैं काइली वरीनी, ये एक विकेट कीपर हैं जिन्हें आपने खेलते हुए भी देखा होगा काफ़ी काफ़ी डोमेस्टिक लीग में जो साउथ अफ्रीका में चलती है। ट्रिस्टन स्टब्स आते हैं, जेसन स्मिथ, अब यहाँ से इनकी थोड़ी परेशानी शुरू होती है। फिर आते हैं एंडिले फेलुक्वायो, ये बंदा की प्लेयर है, देखो पहले ही बता रहा हूँ, ये बॉलिंग भी कराया गया, ये छुपा रुस्तम प्लेयर है भाई। वियान मुल्डर को तो खिला रहे हैं, सही कर रहे हैं। एक स्पिनर है आप देख सकते हैं फॉर्ट्यून, तो मुझे लगता है मार्करम से भी स्पिन कराने लग जाएंगे। फिर आते हैं लिजार्ड विलियम्स और ओटनिल बार्टमैन, यहाँ है इनकी परेशानी का सबब। कोई बहुत बड़ा नाम इनकी बॉलिंग यूनिट में शामिल नहीं है। ये 5 बॉलर हो गए हैं, छठे बॉलर आप मान लीजिए इधर में से ही कोई आएगा, स्टब्स भी वैसे बॉलिंग करा लेता है, लेकिन ये फसैट में है, ये टीम फसैट में अगर इनका टॉप ऑर्डर जल्दी आउट हो गया तो। पहले एक बार हेड टू हेड रिकॉर्ड देखें, इस मैदान पे कभी नहीं खेले हैं तो हेड टू हेड पे चलते हैं। रीजा नहीं खेले हैं पिछले 5 मैच में 9 44 4 39 17। फिर हम आते हैं टेम्बा बावुमा, 1 match 23 run, last 5 matches 4 86 15 51 7 19। Aiden Markram तो खेले हैं 2 मैच में लेकिन कभी चले नहीं, 25 रन और विकेट भी इन्हें नहीं मिला है कभी। 20 19 14 14 51, पिछले 5 मैच में कोई बड़ी पारी भी इनकी नहीं है, तो कह सकते हैं अफगानिस्तान का पूरा चांस इस मैच में जीतने के लिए। लास्ट 5 मैचेस 12 38 50 21 59 काइली वरीनी। क्रिश्चियन स्टब्स ये आजकल अच्छा खेल रहे हैं जनाब, दिल्ली की तरफ से भी खेल रहे हैं, 0 39 2 40 28।
जेसन स्मिथ 6 नाबाद, 51, 30, 41, 19 नाबाद, लगातार बड़ी परफॉर्मेंसेस। बल्ले से तो चल रहा है मतलब ये बंदा जेसन स्मिथ। एंडीले फेलुक्वायो 2 मैच में 3 विकेट अफगानिस्तान के खिलाफ। पिछले 5 मैचेस देखिए, 24 run 2 wicket, 0 run 3 wicket, 2 wicket 3 wicket, 10 run 1 wicket. लगातार बड़े विकेट लेता है, इसलिए मैं आपको बोलता हूँ ये की प्लेयर है, इसका ध्यान जरूर रखना। वियान मुल्डर, जिनका मान लो ओडीआई डेब्यू ही है ये, क्योंकि ये कभी अफगानिस्तान के खिलाफ भी नहीं खेले, इस मैदान पे भी नहीं खेले, लेकिन पिछले 5 मैच में बॉलिंग बैटिंग दोनों करवाई है। 13 run 0 wicket, 16 run 0 wicket, 9 run 1 wicket, 2 run 2 wicket और 10 रन 0 विकेट इन्होंने पिछले 5 मैचेस में अपने नाम करे। फिर आते हैं फॉर्ट्यून 1 0 0 0 1, ये आपके की प्लेयर साबित हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि फॉर्ट्यून को बैटिंग भी आती है। देखो कितने छुपा रुस्तम प्लेयर दे रहा हूँ। फजलाक फारूकी मैंने आपको दिया, फॉर्ट्यून मैंने आपको दिया, एंडीले फेलुक्वायो मैंने आपको दिया, रहमत शाह मैंने आपको बताया कि रहमत शाह और हसमतुल्लाह शहीदी में कोई एक तो ड्रीम टीम में मिल ही जाएगा। लिजार्ड विलियम्स छिपकली, लास्ट 5 मैचेस 0 3 1 0 0। ओटलिन बार्टमैन लास्ट 5 मैचेस 1 1 2 1 3। सिर्फ बार्टमैन ही है जो इनका मुझे सबसे रेगुलर बॉलर नजर आता है, बाकी मुझे कोई दूसरा ऐसा शख्स इस टीम में नजर नहीं आता है। क्या हुआ था जब ये लास्ट टाइम भिड़े थे? हुआ तो ठीक ही था, कुछ ऐसी प्रॉब्लम नहीं हुई थी, लेकिन इन्होंने रन बना दिए थे भाई। देखो इन्होंने बनाए थे 244 रन, ऑल आउट हुए थे 50 ओवर में। स्कोर किसने किया था? रहमानुल्लाह गुरबाज 25, इब्राहिम जादरान 15, रहमत शाह 26, शहीदी 2, 97 रन मारे थे not out Azmatullah Omarzai ने। 12 इकराम अकील, नबी 2, राशिद 14, 26 नूर अहमद और वहीं 8 मुजीब और 2 रन नवीन उल हक। विकेट लेने वाले बॉलर्स रबाड़ा गए 0, लुंगी 2, 0 मार्करम, कोइट्जी 4, केशव महाराज 2 और 1 लिया था एंडिले फेलुक्वायो ने। देखो फेलुक्वायो तो दोनों चीज़ें करता है, बैटिंग भी बॉलिंग भी, बताऊंगा क्यों। क्विंटन डीकॉक 41 रन 47 गेंद में, टेम्बा बवूमा 23 रन 28 गेंद में, लेकिन Rassie van der Dussen 76 run not out, match winning थी ये। एडन मार्करम 25 रन पे आउट, हेनरिक क्लासेन 10 रन पे आउट, डेविड मिलर 24 रन पे आउट। और ये मैच गया था फंस, मजाक से हटके बता रहा हूँ, ये मैच आपने लाइव देखा होगा तो 5 विकेट होते ही ये फंस गई थी टीम। फिर पार्टनरशिप किसकी लगी? फेलुक्वायो की, एक 39 रन की पारी के साथ रासी वेंडर डूसन के 76 रन, जिस वजह से साउथ अफ्रीका इस मैच में जीत पाई थी, वरना अफगानिस्तान ने कसम से फंसा लिया था इस मैच में। तो ये चीज़ थी। आज भी मुझे लगता है ऐसी उम्मीद होगी और मैं मान के चल रहा हूँ एक अच्छा कॉन्टेस्ट होगा, एक अच्छी लड़ाई होगी साउथ अफ्रीका और अफगानिस्तान के बीच में। खैर वो तो हम मैच के दौरान देखेंगे, लेकिन अभी अगर अभी तक आपने नहीं करा सब्सक्राइब तो हमारी जान मनोज जरा सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए, वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी के अभी लाइक करें, सुनहरा मौका मिल रहा है आपको। अब आते हैं विनिंग परसेंटेज पे। देखो अगर पहले बैटिंग करती है अफगानिस्तान तो आपको क्या करना है, आपको वेट करना है कि कितना स्कोर बनाती है साउथ अफ्रीका। हाँ हाँ बॉलिंग कर रही है तो साउथ अफ्रीका कितना स्कोर करती है। अगर जल्दी विकेट नहीं आते हैं तो आप थोड़ी सी ट्रेड करिए अफगानिस्तान पे, अफगानिस्तान के शेयर्स लीजिए, अफगानिस्तान को प्लस कीजिए। अफगानिस्तान मैच में जरूर वापसी करेगा। एक टाइम ऐसा आएगा जब अफगानिस्तान का रेट बहुत ज़्यादा ट्रेड का ऊपर आ जाएगा, उसी दौरान हमें कैश आउट करना है। फिर हमें नहीं देखना कौन जीतेगा कौन हारेगा। लेकिन हाँ, अगर आप अफगानिस्तान पे बैठे हुए हैं तो मान लो अब अफगानिस्तान पहले बैटिंग करता है, आपने अफगानिस्तान को जीताया है, आपने अफगानिस्तान पे इन्वेस्ट किया है, तो आप लोग क्या करें उस केस में? उस केस में थोड़ा सा वेट करें कि साउथ अफ्रीका का कोलैप्स कब आ जाए, क्योंकि साउथ अफ्रीका कभी भी कोलैप्स कर सकती है। जब राशिद खान, खरोटिया और नबी ये लोग बॉलिंग कराएंगे उस टाइम थोड़ी सी तो दिक्कत आएगी। इनफैक्ट फजलाक फारूकी भी, और उस टाइम टेम्बा बवुमा मुझे आज साउथ अफ्रीका का स्टार लग रहा है, जिता सकता है। राशिद खान आज के फैंटेसी काउंसिल की प्लेयर क्या होते हैं? ये वो प्लेयर होते हैं जो आप लोगों को जिताते हैं ग्रैंड लीग, जो आपकी मिनी ग्रैंड लीग में टॉप 10 में रैंक्स लेके आते हैं, और जो मैं आपको बताता हूँ। देखो अनडाउटेडली एक की प्लेयर मैं आपको देता हूँ, राशिद खान, 90% सिलेक्शन है, 10 ओवर पूरे करेंगे, बैटिंग आएगी, सीवीसी के सबसे बेस्ट ऑप्शन होते हैं। और आपको क्या चाहिए? और इस दिल में क्या रखा है, आरके का नाम छुपा रखा है, मिला था इनके साथ, मैंने एड शूट भी किया था। एडन मार्करम 82% सिलेक्शन, बॉलिंग से मैं ज़्यादा उम्मीद नहीं करता, लेकिन मुझे लगता है अगर यहाँ पे स्पिन को कोई सबसे अच्छा खेल सकता है साउथ अफ्रीका की कंप्लीट टीम में, तो दो प्लेयर हैं, एक है स्टब्स और एक है एडन मार्करम, जो दोनों स्पिन को सबसे अच्छा खेलते हैं मेरे हिसाब से, तो मार्करम है एक ही प्लेयर। फिर आते हैं हमारे पास एंडिले फेलुकवायो, देखो 61% सिलेक्शन है, मजाक से हट के बता रहा हूँ, कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करना अगर साउथ अफ्रीका पहले बैटिंग करे चाहे बॉलिंग करे, दोनों केसेस में, क्योंकि मैं करूंगा। अजमतुल्लाह उमरज़ाई 84% सिलेक्शन है और बहुत अच्छे ऑप्शन ये भी ग्रैंड लीग में सीवीसी के प्रॉपर ऑप्शन। और फिर आते हैं फजलाहक फारूकी, 89% सिलेक्शन है, बिल्कुल सही है। ये पांचों प्लेयर आएंगे ड्रीम टीम में, इनमें से चार तो मुझे नजर आ रहे हैं क्लियरली। अब थोड़ा सीवीसी पे बात करते हैं। देखो सीवीसी में राशिद, नबी, मार्करम, ये तो मैंने आपको बता दिए। अब एक नाम बताता हूं वीसी में, Temba Bavuma, Temba, only Temba can do that. अच्छा एक और नाम मैंने अभी आपको बताया एंडिले फेलुकवायो का। फजलाक फारूकी वीसी आप कर सकते हैं जब पहले बॉलिंग कर रही होगी अफगानिस्तान की टीम, और अजमतुल्लाह उमरज़ाई दोनों केस में करिए, क्योंकि बैटिंग प्लस बॉलिंग अगर किसी की पक्की है, मतलब अच्छे वाली, तो इस लौंडे की। तो आज आप किसी ऑलराउंडर को बनाए, नबी, राशिद, फेलुकवायो, अजमतुल्ला। ये चार ऑप्शन मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट है। और टेम्बा बवूमा की वनडे ना आप देखना, इसकी एवरेज बहुत अच्छी है। कभी आप इसे समझ रहे हो कि भाई टकला चल दिया खेलने, ऐसा नहीं है, बढ़िया बैट्समैन है। दोनों के बीच में आज तक 2 मैच हुए हैं, अनडाउटेडली साउथ अफ्रीका जीती है। क्यों जीती है सब जानते हैं, स्ट्रॉन्ग टीम है। पहले लाइक कर दो, वीडियो लाइक करी नहीं करी, कमर दुख गई मेरी बोलते बोलते, लाइक करो, कमेंट करो। अब मैं आपको बताता हूँ ग्रैंड लीग में कौन बाजी मार सकता है आज, कौन से प्लेयर। देखो मुझे इधर से लगता है रहमत शाह, अजमतुल्ला में से तो कोई एक आएगा ही आएगा। अजमतुल्ला उमरज़ाई, नबी, खरोटे, राशिद, फजलाक, इन प्लेयर से मुझे पूरी उम्मीद है अफगानिस्तान से। इधर से मुझे टेम्बा से उम्मीद है, स्टब से थोड़ी बहुत उम्मीद है, फेलुकवायो से बहुत उम्मीद है, वियान मुल्डर से मुझे उम्मीद है, फॉर्ट्यून से भी मुझे उम्मीद है और बाटमैन से भी मुझे उम्मीद है। बस बैट्समैन में मुझे वेरीनी, रीजा, जेसन स्मिथ, इन तीनों का बहुत ज़्यादा डर है कि ये चलेंगे या नहीं चलेंगे। तो यहाँ पे मैं कहूँगा अफगानिस्तान के फेयर चांसेस है इस मैच में, ट्रेडिंग में बोथ साइड प्रॉफिट होगा ही होगा। तो आप ये चीज़ ज़रूर करें, इस मैच में ट्रेडिंग ज़रूर करना। और जिसने नहीं करा है सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को कर दीजिए प्रेस। और अब हम चलते हैं my master 11 की तरफ। एक ऐसा रंगीना ऐप हमारा मेड इन इंडिया ऐप जो आपको देता है बहुत सारा कमा के, जहां पे कंपटीशन है कम, जहां पे कमीशन है कम। अब जब दोनों चीज़ें कम होगी तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि भाई यूजर्स का प्रॉफिट होगा। अगर अभी तक आपने डाउनलोड नहीं करा है my master 11, मैं आपको बताता हूँ क्या करना है। डिस्क्रिप्शन में जाइए, कमेंट सेक्शन में मैंने कमेंट स्पेसिफिकली आप लोगों के लिए पिन किया है कि आप वहां जाके टैप करें और my master 11 को डाउनलोड कर लें और फिर खेलिए, देखिए कितना मजा आएगा। मैं कह रहा हूं, मेरे कहने से करो बिंदास डाउनलोड। कीपर में गुरबाज रख रहा हूं, स्टब्स को भी मैं साइड लाइन कर रहा हूं। बैट्समैन में किसको रखा जाए? देखो टैम्बा मैं रखना चाहूंगा, हालांकि ये कब आउट हो जाए किसी को नहीं पता, लाएंगे नहीं तुम्हारे अपोनेंट, डरना मत। मार्करम, नबी, उमरजाई, फेलुकवायो की परसेंटेज देखो यार 43, रखो अपनी टीम में। गुलबदीन मेरे को अभी नहीं चाहिए, बॉलिंग में चलता हूँ, मेरे पास कितने हो गए, 6 प्लेयर है ना, अच्छा चांस आएगा इस मैच में। राशिद खान लुंगी खेलेगी तो ऑब्वियसली फिर हम लुंगी को रखेंगे। फजलाक फारूकी, फरीद मलिक नहीं चाहिए, बाटमैन रखना पड़ेगा क्योंकि 10 ओवर का स्पेल कराएगा पूरा। अब हमारे पास कितने हो गए, 9, 2 प्लेयर की जगह ऑलराउंडर में एक और डालो, किसको डालो, वियान मुल्डर को डालो, बैटिंग प्लस बॉलिंग। अब फिर बॉलिंग सेक्शन में जाओ, यहाँ आप देखना पड़ेगा कि कौन ज़्यादा बॉलिंग कराएगा, वरना रीजा हेंड्रिक्स को डाल लो, टैम्बा को निकाल के एक बॉलर डाल लेंगे। अगर सेफ होना चाहते हैं स्मॉल लीग में, 3-3 4-4 मेंबर खेलेंगे तो टैम्बा को मैं आपको सजेस्ट करूंगा। हाँ, तो यहाँ पे CVC क्या है, सबसे बेस्ट CVC, आप यकीन नहीं करोगे यार मेरा, लेकिन मैं आपको सब कहूँगा राशिद खान और एंडिले फेलुकवायो। बाकी आपकी मर्जी है, आप किसी को भी CVC बना सकते हैं, आपका पैसा है, मैं तो इन्हीं को बना के गेम खेल दूंगा। और अगर कोई अलग करना है तो उमर जाई को आप ले जा सकते हैं। बैट्समैन पे मैं भरोसा नहीं कर रहा हूँ ज़्यादा किसी पे भी, ना ही मैं नबी पे कर रहा हूँ, ना ही मैं मार्करम पे कर रहा हूँ, बहुत क्लियर और सच्ची बात, ठीक है। तो ये है मेरे CVC choices जिन्हें मैं बनाऊंगा, यही मेरी टीम रहेगी, कोई खास चेंज नहीं होगा। चेंज भी हुआ तो टेलीग्राम पे मैं अपडेट करूंगा, तो वीडियो देखने वालों फ़ायदा उठाओ। टॉस के बाद मिलते हैं।